जर्मन एम्पायर, समराट विल्हेम फोस्ट, आयरन चांसलर विस्माक और जर्मन जनता की अटूट श्रद्धा का परिणाम था जिसे एक करने के लिए इन्होंने क्या क्या कुछ नहीं किया इन्होंने इन छोटे छोटे जर्मन राज्यों को एक करने के लिए उस समय की यूरोप की महान ताक्तों से युद्ध किया जाए वो स्वीडन हो आस्ट्रिया हो या फ्रांस ही क्यों ना हो इन्होंने बड़ी ही बहावदुरी और विस्माक की चालाकी के साथ लड़ाईयां लड़ी लेकिन किसलिए इसलिए कि भविश्य में दो आदमी ऐसे आएंगे जो की समराज जी को टहस महस कर देंगे जिस राष्टवाद की भावना के साथ जर्मनी का एकिकरण हुआ था वही राष्टवाद की भावना जर्मनी को तोड़ने में भी प्रमुक कारण बनी थी और जर्मन एंपायर की साग गवाने में महतोपूर्ण भूमी का निभाई थी जर्मन समराट विलहेम केसर सेकंड ने और सच में अगर अमिज जी जर्मन समराट को पहले देख लिए होते तो वो नस्तोलाल की मूच्छों की तारिफ नहीं करते बलकि ये कहते कि मूच्छे हो तो विल्हेम केसर जेसी तो दोस्तों विडियो की सुरुवात हो चुकी है मेरा नाम है विकास और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जर्मन एमपायर की नहीं यांटूआने वाले विल्हेम केसर सेकंड के बारे में तो आईए सुरू से सुरू करते हैं समराट विलियम केसर का जन्म 27 जन्मरी सन 18-19 को जर्मनी में वर्लिन के पास पोस्डेम में हुआ था वो प्रश्या के फेडरिक थर्ड और ब्रिटेन की राजकुमारी विक्टोरिया के बेटे थे विक्टोरिया ब्रिटेन की महरानी विक्टोरिया की सबसे बड़ी बेटी थी जिनकी साधी फेडरिक थर्ड के साथ हुई थी यानि की आपसी रिस्तदारी होने के बावजूद भी जर्मनी और ब्रिटेन में काफी दुस्मनी थी जो खुद विल्यम सेकंड ने बनाई थी वो खुद एक विज्ञान का विद्यारती था जिन्होंने विल्हें बॉन युनिवर्सिटी से सिक्षा ली थी साथ ही उनकी मा ने उसे बच्पन से ही उदारवात की सिक्षा भी दी लेकिन आगे चल कर उसकी मा से उसके रिस्ते खराब रहे और यही कारण भी माना जाता है कि विल्हें ब्रिटेन से क्यों चिरता था सन 1888 में विल्हें के पिता फेडरिक थर्ड जर्मन सामराज्य के समराड बने लेकिन अपनी बीमारी के चलते वो कुछ मेने ही सत्ता में रहे और 29 साल की उम्र में 15 जून 1888 को अपने पिता की मोत के बाद विल्हें ने सत्ता समाली सत्ता समालते ही उसने विस्माक पर दवाव बनाया जिससे विस्माक ने सन 1990 में अपना इस्तीफा दे दिया और यह भविश्यमाडी भी कर दी कि यही बंदा आगे चल कर जर्मनी की नईया डुबाएगा और इसा हुआ भी दोस्तों विलहेम सेकंड पर जादा बात करें उससे पहले बात करते हैं जर्मन एम्पायर की स्थिति के बारे में क्योंकि फ्रेंकफर्ट की ट्रिटी के बाद जर्मन एम्पायर अस्थित्व में आ चुका था विलहेम फर्स्ट को जर्मन समराट का ताज पहनाय गया विस्माग जर्मन एम्पायर के पहले चांसलर वने जिनने आयरन चांसलर के नाम से भी जाना जाता है उस समय यूरोप में जर्मनी अकेला नहीं था उसके साथ साथ इटालियन राज्ज भी एक हो चुके थे याने की इटली भी एक ताकतवर देश के रूप में अस्तित्व में आ चुका था और जर्मनी के साथ साथ इटली के एकिकरण की कहानी भी एक साथ जुड़ी हुई है और जर्मनी के एकिरन के बास से ही यूरोप में विस्माक का युग भी शुरू हो चुगा था फ्रेंकफर्ट की टीटी में विस्माक ने फ्रांस का इस तरह से अपमान किया था कि उसे पता था कि फ्रांस के लोग ये अपमान नहीं भूल पाएंगे और एक ना एक दिन फ्रांस जर्मनी पर युद्ध थोपेगा इसलिए विस्माक ने अपनी फोरेन पॉलिसी फ्रांस को देखकर ही निधरित की थी याने कि फ्रांस को अलग थलग रखना ताकि कोई भी ताकतवर देश फ्रांस के साथ खड़ा ना हो पाए इसलिए उसने ब्रेटेन की ताकत का सम्मान किया कि भाई तुम ही कालोनिय बनाओ हमें कोई दिल्चस्पी नहीं है अगर गलती से कोई बच जाए तो हमें दे देना बाकी यूरोप के साथ भी उसके संबंद बहुत अच्छे थे बिस्माक ने ट्रिपल एलाइंस की स्थापना की थी जिसमें आस्ट्रिया इटली भी शामिल थे हाला कि सुरुआत में इसमें रश्या भी शामिल था लेकिन बाद में वो इससे दूर होते गया लेकिन फिर भी बिस्माक की फॉरिन पोलिसी में तब तक बिस्माग भी बुड़ा हो चुका था और इस बदलती हुई दुनिया में बिलहेम पुरानी विचारधरा वाला समराट बना मतलब समराट ही राजा का माईबाप होता है देवताओ का पूतर होता है और पूरे देश का श्वामी होता है जबकि बिस्माग के सिद्दान के अनुसा समराट एक करमचारी से ज़्यादा कुछ नहीं होता हाला कि जर्मन समराट के पास पूरी ताकत नहीं थी लेकिन बिस्माग के इस्तिपे के बाद से ही जो भी नए चांसलर बने वो या तो समराट के करीबी थे या रिस्तिदार थे इसलिए सारा का सारा पाबर उसी के हातों में रहा। एक ब्रिटिश इतिहासकार विल्यम फिसर लिखते हैं कि विल्यम सेकंड का चरित्र जर्मनी का दुर्भागी था। वह समराट के योग तो था पर गर्म मिजास के कारण उसकी बुद्धी भर्ष्ट हो चुकी थी। सत्ता सम्हालते ही विल्यम केसर ने अपनी फोरेंग पॉलिसी में काफी बदलाव की। वह जर्मनी को यूरोप की नहीं बलकि दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनाना चाहता था। और वर्ल्ड पावर बनने के लिए सीधा सा एजेंडा था ब्रिटेन की तरह अपनी भी कालोनिया बनाओ। और वालकन याने की पूर्वी इरोप में बुड़े हो चुके आउटमन एम्पायर का फायदा उठा। लेकिन उसकी इसी पॉलिसी के कारण अब उसके दुस्मन भी बढ़ रहे थे। बिसमाग की फॉरें पॉलिसी के अनुसार बिसमाग बृटेन की नेवी का सम्मान करता था। इसलिए उसने कभी भी अपनी नेवी को सक्तिसाली नहीं बनाया ताकि बृटेन से कोई दुस्मनी नहों। लेकिन विल्हेम ने अपनी नेवी को ताकतवर बनाना शुरू कर दिया क्यूंकि बीना ताकतवर नेवी के कॉलोनिया बनाना आसान नहीं था विल्हेम की इस पॉलिसी से बिटेन सचेत हो गया क्योंकि उसे पता था कि जर्मनी आगे चल कर उसी के लिए खत्रा बन सकता है और बिटेन अब जर्मन एंपायर का दुस्मन बनते जा रहा था विल्हेम ने अपनी नो सेना को ताकत वर बनाने के लिए सन 1897 में फॉन टोवाज को अपना जल सेना मंत्री बनाया और जंगी जहाजों के निर्मान की योजना बनाई सन 1898 में एक नो सेना कानून भी पारित किया और 1900 तक जर्मनी की नो सेना दो गुनी हो चुकी थी साथ ही नेवी लीक की इस्थापना की और जर्मनी की बढ़ रही ताकत को देखकर ब्रिटेन ने भी अपनी नेवी को ताकतवर बनाना शुरू कर दिया और कामपीडिशन की इस रेस में दोनों ही देसों की नेवी ताकतवर होते गई साथ ही विलहेम ने एक ऐसा कदम उठाया जिससे ब्रिटेन बहुत नाराज हुआ उस दोरान साथ अफरीका में वोर युद्ध चल रहा था जिसमें बिलहेम ने ब्रिटेन की आलोचना की इस घटना से ब्रिटेन बहुत नाराज हुआ था बात करें फ्रांस की तो फ्रांस तो पहले से ही जर्मनी का बहुत बड़ा दुस्मन था इसलिए अब लिस्ट में ब्रिटेन भी शामिल हो गया और फ्रांस और ब्रिटेन अब नजदीक आने लगे जब तक यूरोप में विस्माक रहा तब तक फ्रांस यूरोप में अलग थलग पड़ा हुआ था लेकिन जैसे ही विस्माक का यूँख खत्म हुआ फ्रांस को भी उम्मीद की नई किरण दिखाई दी यूगि विलहेम वो सब कुछ कर रहा था जो विस्माक नहीं चाहता था जबकि फ्रांस तो यही चाहता था विलहेम ने ऐसा ही कुछня Walkan में भी किया जिससे उसका एक और नया दुस्मन जरमनी के सामने खड़ा हो गया दोस्तो जीओ पॉलिटिक्स में कोई किसी का दोस्त या दुस्मन नहीं होता लेकिन विलहेम के राज में जर्मन एम्पायर और आस्ट्रो हंगेर एम्पायर के बीच दोस्ती इस कदर बढ़ गई कि रश्या नाराज हो गया विस्माक ने अपने समय में यह भविश्यवाणी पहले ही कर दी थी कि अगर यूरोप में बिश्युद्य सुरू होता है तो उसका प्रमुक कारण पूर्वी यूरोप ही होगा याने की वालकन का छेतर और उनकी भविश्यवाणी सो टका सही भी सावित हुई थी विस्माक कभी भी पूर्वी यूरोप की समस्या पर ध्यान नहीं देता था वो यहाँ तक की पूर्व से आये हुए किसी भी खत को खोल कर भी नहीं देखता था लेकिन बिलहेम ने पूर्वी समस्याओं में उंगली की उसने आटोमन एंपायर के साथ संबंद बढ़ाए वो वर्लीन से लेकर बगदाद तक एक रेलवे लाइन का निर्मान चाहता था इसलिए उसने आटोमन एंपायर से अच्छे संबंद बनाए और उस समय आटोमन सुल्टान अब्दूल हमीर ने इसकी अनुमती भी दी लेकिन उसके इस कदम से बिटेन के साथ साथ रस्या भी नाराज हुआ वालकन सलाब जाती के कारण रस्या के करीब था लेकिन आटोमन एंपायर की घट रही ताकत के कारण आस्ट्रो हंगरिन इंपायर की नजर इस छेतर पर थी जिसके कारण रस्या और आस्ट्रिया में काफी बड़ी दुस्मनी थी और जर्मनी से आस्ट्रिया की दोस्ते के कारण रस्या जर्मनी से दूर होते गया और फ्रांस के करीब आता गया सन 1894 में फ्रांस और रश्या की ट्रीटी से यूरोप में एक अलग ही परिवर्तन हो चुका था बात करे कोलोनाईजेशन की तो बिस्माक ने जर्मनी को इससे दूर ही रखा लेकिन विल्हेम नहीं माना वो अफरीका की लूट को दूर बेठे नहीं देख सकता था जहां ये सभी यूरोपिय देश गिद्ध की तरह अफरीका को लूटने में लगे थे जर्मनी भी इसमें सामिल हो गया और अफरीका सही तेशा में अपनी कॉलोनिया इस्थाविशी अब ऐसा नहीं है कि विल्यम केसर ने सिफ उल्टे काम ही किये उसने जर्मनी के विकास में महतुपुन भुमी का भी नेवाई उसके राज में जर्मनी ने दिन दोगनी और राज चोगनी तरक्की की जर्मनी के उद्योगों में एक दम से तरक्की हुई उस समय जर्मनी के पास लोरेन में परियाप्त प्राकरतिक भंडार थे जिसका जर्मनी ने खुब इस्तिमाल किया उस समय उद्योगों में उसे टक्कर देने वाला एक ही देश था वो था अमेरिका लेकिन विलहेम की नितियों के कारण अब यूरोप दो भागों में बढ़ चुका था पहला हिस्सा था ट्रिपल एलाइंस और दूसरा था ट्रिपल एंटेंट और उसी का ही परिणाम था कि जब आगे चलकर बोसनिया में आस्ट्रिया के डूक फ्रांस फर्डिनेंड की हत्या की गई तो आस्ट्रिया हंगिरेन इंपार के साथ विलहेम भी खड़ा था अगर वो चाता तो विश्विद्ध टाला जा सकता था लेकिन विश्विद्ध हुआ जर्मनी ने अगस्त 1914 के पहले हपते में ही फ्रांस और रश्या के खिलाप युद्ध की घोशना कर दी और युद्ध सुरू हो गया विलहेम इस युद्ध में ससत्र बलो का कमांडर इन चीप था हाला कि कुछ इतिहासकार ये भी मानते हैं कि विलहेम अपने आर्मी जनरलों के सामने मजबूर था इसलिए उसे युद्ध में जाना पड़ा था लेकिन जो भी हो एक समय के बाद जर्मनी का साथ उसके साथ ही छोड़ चुके थे जर्मनी हार की कगार पर था और 1916 के बाद बिलहेम की पावर भी खत्म हो चुकी थी जब जर्मनी हारा तो बिलहेम ने 9.1918 को त्याक पत्र दे दिया और अगले ही दिन एक गाड़ी लेकर निदरलेंड भाग लिया सब बिमारी से तूर जहां उसने होन शहर में एक घर खरीदा और अपने परिवार के साथ रहने लगा युद्ध खत्म होने के बाद सहयोगी देश उसे युद्ध अपरात की सजा देना चाते थे लेकिन नीदरलेंड की रानी ने इसके लिए मना कर दिया इस दोरान नीदरलेंड में उसका जीवन भी दुप सही भरा हुआ था क्योंकि 1920 में उसकी पत्नी की मौत हो चुकी थी और आगे चलकर उसके बेटे ने आत्मत्या भी कर ली थी हाला कि 1922 तक उन्होंने फिर से दूसरी शादी कर ली थी जिसके बाद से वो नीदरलेंड में ही रहा लेकिन 1940 के दोरात जब हिटलर यूरोप में बढ़ रहा था तब ड़च रानी ने उससे दूसरी जगा ले जाने का निविधन भी किया यहां तक कि ब्रिटेन के साही परिवार ने भी उससे निविधन किया कि वो ब्रिटेन आ जाए लेकिन वो नीदरलेंड में ही रहा उसने हिटलर की यहूदी विरोधी धारनाओं पर बयान भी दिया था जिसमें उसने कहा था कि आज पहली बार वो एक जर्मन होने पर शर्म आया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए अगर ज्यादा पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा लगता है जैहिन वंदे मत्रब दोने के साथ जूर्म आए यंद आएक साथ जैहिन हो आएखी ज़ाँ आए यंदे पर debates कीजिए है चैनल कि यंद आए वजचर बाकीजिए